हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ नोनी का साग। इसे मैं मसूर दाल के साथ बना रही हूँ। बिहार का एक त्यौहार होता है जितिया, जिसमें माँ अपने बेटे की लंबी आयु के लिए व्रत रखती है। नोनी का साग इस व्रत में ज़रूर खाया जाता है। दो बड़ा चम्मच मैंने मसूर दाल लिया है। नोनी का साग कुछ इस तरह का होता है। इसकी शाखाएँ एकदम पतली पतली सी होती हैं और पत्तियाँ भी बहुत छोटी होती हैं। इसका पौधा बहुत छोटा होने की वजह से इसमें मिट्टियाँ वगैरह भी बहुत ज़्यादा होती हैं। आपको इसे जब भी पकाना हो तो एक दिन पहले चुनकर घास वगैरह या मिट्टी हो उसे निकाल कर रख लें। देखिए, मैंने एक दिन पहले ही इसमें से जड़ वाली डंडी को निकाल दिया था। छोटे छोटे घास वगैरह हों तो उसे भी निकाल दें। इस साग में बहुत बारीक सी डंडियाँ उलझी उलझी सी रहती हैं, तो इसे आप चॉपिंग बोर्ड पर रख कर थोड़ा सा छोटे छोटे पीस में कर लें। आधा मैंने पहले ही काट कर रख लिया था। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम नोनी का साग लिया है। इसे छोटे पीस में काट कर आप छन्नी पर रख कर ही धोएं या किसी बर्तन में आप पानी लेकर इसे धोएं। टोकरी में रखकर आप इसे कभी नहीं धोएं। टोकरी में धोने से इसकी सारी पत्तियां बह जाएंगी। इसे नल के नीचे रखकर बहुत अच्छी तरह से धो लें। साग बनाने के लिए फ्लेम को ऑन कर लें और कढ़ाई को गर्म होने दें। कढ़ाई के गर्म होने पर इसमें एक बड़े चम्मच के करीब तेल डाल दें। तेल को अच्छे से गर्म होने दें। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें एक चौथाई चमची ज़ीरा डाल दें। यहाँ पे मैंने एक medium size प्याज को इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है और दो पीस लाल मिर्च लिया है। छः सात पीस लहसुन के दानों को भी छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इन सभी चीज़ों को तेल में डाल दें। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस थोड़ा सा इसे पकाना है। प्याज जब हल्का सा फ्राई हो जाए तो इसमें एक छोटे से टमाटर को काट कर मिला लें। एक चौथाई चमची हल्दी पाउडर मिला लें। एक चौथाई चमची काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चमची ज़ीरा पाउडर को भी मिला लें। सभी चीज़ों को मिलाते हुए चला लें। दो मिनट के लिए टमाटर को मसालों के साथ मिलाते हुए पका लें। सभी चीज़ों को थोड़ा सा भुनने के बाद मसूर दाल को धोकर मिला लें। मसूर दाल से साग का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इस समय फ्लेम को मीडियम रखें और मसूर दाल को भी मसालों के साथ मिलाते हुए दो मिनट के लिए भून लें।
आधी चमची नमक मिला लें या नमक आप अपने स्वाद अनुसार मिलाएँ। दाल को मसालों के साथ थोड़ी देर भुनने के बाद इसमें नोनी के साग को मिला लें। साग को मैंने बहुत अच्छे से धोने के बाद इसके पानी को छनने के लिए रख दिया था। सभी चीज़ों को मिलाते हुए थोड़ा चला लें। इसी समय इसमें एक कप पानी मिला लें। सभी चीज़ों को मिक्स कर लें। फ्लेम मीडियम ही रखें और साग को कवर करके चार पाँच मिनट के लिए पकने दें। साग को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। खोल कर इसे देख लें। थोड़ा चला लें। थोड़ा सा हम इसे और पकाएँगे तो इसके लिए आधा कप पानी डाल दें और इसे फिर से कवर करके चार मिनट के लिए पकने दें। चार मिनट बाद आप इसे फिर से खोल कर देख लें। साग को चला लें। आप अगर साग को सूखा खाना पसंद करती हैं तो इसका पानी थोड़ा सा सुखा लें। वैसे ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और सूख जाएगा। Noni Saag और मसूर दाल की भाजी रेडी हो चुकी है। फ्लेम को ऑफ़ कर दें। वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना एकदम ना भूलें। मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें। Okay, bye.